Hello students, today let's start the fifth chapter of your supplementary reader An Alien Hand, Golu Grows a Nose and simplified by Rudyard Kipling. Golu grows a nose. Golu एक नाक उगाता है या बड़ी करता है। अब गोलू कौन है? गोलू एक हाथी का नाम है, एक छोटा बच्चा है हाथी का जिसका नाम गोलू है और वो अपनी नाक को बड़ा कर लेता है। कैसे बड़ा करता है कि एक समय था जब हाथी की कोई सूंड नहीं होती थी और गोलू एक हाथी का बच्चा था जिसकी नाक उभरी हुई थी। वह बहुत प्रश्न पूछा करता था। जंगल में रहने वाले जितने भी पशु थे, पक्षी थे, उनसे कुछ ना कुछ पूछता रहता था। एक दिन उसने मैना से पूछा कि मगरमच्छ कैसा होता है, वह कहाँ रहता है और वह रात के भोजन में क्या खाता है। तो मैना ने उससे कहा कि स्वयं जाओ लिम्पोपो नदी पर और जा कर के देख लो कि मगरमच्छ कैसा होता है और रात्रि के भोजन में वो क्या खाता है। तो गोलू ने निर्णय कर लिया, डिसाइड कर लिया और अपने परिवार से उसने कहा कि मैं लिम्पोपो नदी पर जा रहा हूँ और मैं मगरमच्छ को देखना चाहता हूँ कि वह कैसा होता है, और गोलू वहाँ से निकल पड़ता है। तो चलिए बच्चों, हम भी जानना चाहते हैं कि आखिर गोलू की नाक कैसे बड़ी हुई और वो मगरमच्छ से मिला या नहीं, और अगर मिला है तो क्या होता है। चलिए अपना फर्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। Long long ago the elephant had no trunk. Long long ago means बहुत बहुत पहले या बहुत बहुत समय पहले हाथी के कोई सूंड नहीं थी। ट्रंक मीन्स सूंड, की कोई सूंड नहीं थी। He had only a bulgy nose, कि उसके बल्जी मीन्स उभरी हुई, एक उभरी हुई नाक थी। As big as a boot, इतनी बड़ी जितना का एक बूट यानी जूते, जूते की भांति थी उसकी nose. He could wiggle it from side to side. It could wiggle, wiggle means क्या करता था, एक ओर से दूसरी ओर हिला सकता था। इट इसको from side to side means वह अपनी नाक को एक साइड से दूसरी साइड को हिला सकता था। But couldn't pick up things with it, लेकिन उससे कोई भी थिंग पिकअप नहीं कर सकता था, था उठा नहीं सकता था। There was a baby elephant called Golu. There was a baby elephant, वहाँ एक या एक एलिफेंट का बच्चा था जिसका नाम गोलू था। He too had no trunk, उसके भी कोई ट्रंक या सूंड नहीं थी। But only a bulgy nose, एक उभरी हुई नाक थी।
As small as a small boot, इतनी छोटी जितना कि एक छोटा सा जूता होता है। Golu was full of questions, Golu question से भरा रहता था, अर्थात वह बहुत प्रश्न पूछता था। He asked his tall aunt the ostrich, एक दिन उसने अपनी बड़ी आंट आंटी से पूछा, ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच क्या होता है? शुतुरमुर्ग। उसने शुतुरमुर्ग से पूछा, अपनी लंबी आंटी शुतुरमुर्ग से पूछा, Why don't you ever fly like other birds, कि why don't you ever fly, कि तुम कभी उड़ती क्यों नहीं हो जैसे अदर बर्ड्स अन्य चिड़ियाँ उड़ती हैं। Then he asked his tall uncle, फिर उसने एक अपने लंबे अंकल से पूछा, द जिराफ, जिराफ से पूछा उसने, जिराफ से क्या पूछा? What makes your skin so spotty, कि तुम्हारी स्किन को इतना स्पॉटी, इतना चित्तीदार कौन बनाता है, ये कैसे बन जाती है स्पॉटी, इतनी चित्तीदार। He asked his huge uncle, फिर उसने अपने एक ह्यूज यानी एक विशाल, ह्यूज मीन्स विशाल अंकल से पूछा, द हिप्पोपोटामस, हिप्पोपोटामस क्या होता है? दरियाई घोड़ा। उससे पूछा कि why are you your eyes always so red, कि तुम्हारी आँखें हमेशा इतनी रेड, इतनी लाल क्यों रहती हैं। He asked his hairy uncle, उसने फिर हेयरी मीन्स बालों वाले अंकल से पूछा, द बबून, बबून मीन्स लंगूर, लंगूर से पूछा कि why do melons taste like melons, कि मेलन्स तरबूज का स्वाद तरबूज जैसा क्यों होता है। इस पर आप भी हंसेंगे, भाई तरबूज है तो तरबूज का स्वाद तरबूज जैसा ही होगा, लेकिन फिर भी उसने लंगूर से पूछा कि तरबूज का स्वाद तरबूज जैसा क्यों होता है। The ostrich, the giraffe, the hippopotamus and the baboon, यानी जो शुतुरमुर्ग था, जिराफ था या दरियाई घोड़ा और लंगूर, had no answers to Golu questions, कि उनके पास गोलू के प्रश्न का कोई जवाब नहीं था। Golu is a naughty baby, Golu एक शरारती बच्चा है, they said, उन्होंने कहा। और he asks such difficult questions, और वह ऐसे डिफिकल्ट, ऐसे कठिन प्रश्न पूछता है। One day Golu met the myna bird sitting in the middle of a bush. One day एक दिन गोलू मेट मिला द मैना बर्ड, एक मैना चिड़िया से, सिटिंग जो बैठी हुई थी, इन द मिडिल मध्य में, ऑफ the Bush एक झाड़ी के बीच में बैठी हुई थी। एंड he asked हर, और उसने उससे पूछा, what does the crocodile have for dinner, कि एक क्रोकोडाइल, एक मगरमच्छ जो है वो अपने रात्रि के भोजन में क्या खाता है। द मैना सेड, मैना ने कहा, go to the banks of the great grassy Limpopo river and find out.
गो जाओ, to the bank of the great, कि एक बड़े बैंक, बड़े किनारे या तट पर जाओ, ग्रेसी हरियाली से युक्त, घास से युक्त लिम्पोपो नदी पर, एंड फाइंड आउट और पता लगा लो कि खुद जाओ, जो लिम्पोपो नदी का एक बड़ा तट है उस पर जाओ और खुद पता लगा लो कि क्रोकोडाइल यानी मगरमच्छ रात्रि के भोजन में क्या खाता है। गोलू वेंट होम, गोलू घर गया। He took a hundred sugar canes, उसने सौ शुगर केन्स लिए, सौ गन्ने लिए। फिफ्टी डजन्स बनानाज, पचास दर्जन केले, एंड ट्वेंटी फाइव मेलन्स और पच्चीस तरबूज लिए। Then he said to his family, फिर उसने अपने परिवार से कहा, good bye, I am going to the great grassy Limpopo river, कि मैं एक बड़ी हरियाली युक्त लिम्पोपो रिवर पर या नदी पर जा रहा हूँ। I will find out what the crocodile has for dinner, कि मैं यह पता लगाऊंगा कि एक मगरमच्छ रात्रि के भोजन में क्या खाता है। He had never seen a crocodile, उसने कभी कोई मगरमच्छ नहीं देखा था। And didn't know what one looked like, और वह यह भी नहीं जानता था कि क्रोकोडाइल कैसा लगता है, कैसा दिखता है। He met a python and asked him, he met वह मिला पाइथन अजगर से, एंड आस्क्ड हिम और उससे पूछा, have you ever seen a crocodile, क्या तुमने कभी किसी क्रोकोडाइल, किसी मगरमच्छ को देखा है। What does he look like, वह कैसा दिखता है। What does he have for dinner, और वह रात्रि के भोजन में क्या खाता है। The python uncoiled himself from the branch of a tree, python जो अजगर था वो कोइल्ड, कोइल्ड मीन्स कुंडली मारे बैठा था, अर्थात लपेटे लपेटे हुए था, एक शाखा से लिपटा हुआ था। तो वो अनकोइल्ड हुआ मीन्स उसने लपेटा खोला या कुंडली खोली, स्वयं को उस पेड़ से, उस ब्रांच से खुद, खुद को हटाया। बट सैड नथिंग, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। Golu politely helped him to coil around the branch again and said good bye to him. Golu ने पोलाइटली विनम्रता से हेल्प्ड हिम उस अजगर की मदद की, to coil around, coil around means लपेटा लगाने में या कुंडली मारने में, the branch उस शाखा पर, अगेन दोबारा, एंड सेड गुड बाय हिम और उसको गुड बाय कहा। गोलू मूव्ड ऑन, गोलू आगे बढ़ गया या चला गया। ईटिंग शुगर केन्स, उसने गन्ने खाए, बनानास केले एंड मेलन्स तरबूज। आफ्टर अ फ्यू डेज, कुछ दिनों के बाद, He reached the very edge of the great grassy Limpopo river. He reached वह पहुंच गया, the very as means उसी किनारे पर, ऑफ the great बड़े, ग्रेसी लिम्पोपो रिवर उस बड़े हरियाली या घास से युक्त लिम्पोपो नदी पर वह पहुंच गया। On the bank of the river the saw he saw a log of a wood. नदी के किनारे पर उसने देखा अ लॉग एक लट्ठा ऑफ वुड लकड़ी का एक लट्ठा देखा। It was really the crocodile who winked at him. It was वह, रियली वास्तव में, द क्रोकोडाइल वह वास्तव में मगरमच्छ ही था, हु जिसने विंक्ड एट हिम, विंक्ड मतलब अपनी आंखों को टिमटिमाते हुए उसे देखा। Excuse me said Golu. Golu ने कहा क्षमा करिएगा। Have you ever seen a crocodile? क्या आपने कभी किसी क्रोकोडाइल किसी मगरमच्छ को देखा है? The crocodile winked again and lifted half his tail out of the mud. Crocodile ने फिर विंक्ड किया, अपनी आंखों को टिमटिमाया और देखा और अपनी आधी पूंछ को उठाया, कहाँ से? आउट ऑफ द मड, कीचड़ से। कम हियर, यहाँ आओ, लिटिल वन, छोटे बच्चे यहाँ आओ, सेड द क्रोकोडाइल, मगरमच्छ ने कहा। Why do you ask such questions? तुम ऐसे प्रश्न क्यों पूछते हो? I want to know, मैं जानना चाहता हूँ। I want to know, मैं जानना चाहता हूँ। Close, come close little one, समीप आओ छोटे बच्चे। For I am the crocodile, क्योंकि मैं ही क्रोकोडाइल हूँ, मगरमच्छ हूँ। And he shed crocodile tears to show it was quite true. And he shed means crocodile ने, सेड मीन्स बहे, बहाए, क्रोकोडाइल टीयर्स, उसने मगरमच्छ के आंसू बहा करके दिखाए कि यह बात बिल्कुल ट्रू है या नहीं, सच्ची है कि नहीं कि वही क्रोकोडाइल है। गोलू वॉज अफ्रेड, गोलू डर गया था। But he sat down on the bank, लेकिन वह बैंक यानी किनारे पर बैठ गया। एंड सेड और कहा, you are the very person I was looking for, कि तुम वही व्यक्ति हो, वेरी पर्सन वही व्यक्ति हो जिसे मैं देखना चाहता था या जिसकी मुझे तलाश थी। Please tell me what you have for dinner, कृपया मुझे बताइए कि आप रात्रि के भोजन में क्या खाते हैं। कम here little one, यहाँ आओ छोटे बच्चे। And I will whisper the answer to you said the crocodile. Crocodile ने कहा, मगरमच्छ ने, कि I will whisper, whisper means फुसफुसाऊंगा या धीमे से बताऊंगा, आंसर जवाब, टू you तुम्हें, कि मैं इसका जवाब या तुम्हारे प्रश्न का उत्तर धीमे से या फुसफुसा कर दूंगा।
Golu put his head down close to the crocodile snout and the crocodile caught him by the nose. Golu ने पुट his head down, अपना सिर नीचे रखा, close to the to the crocodile snout, crocodile के स्नाउट मीन्स उसकी नाक के पास या उसके मुंह के पास, स्नाउट थूथनी, स्नाउट मीन्स थूथनी के पास उसने अपना सिर रखा। And the crocodile caught him by the nose, और उस मगरमच्छ ने उससे नाक के हिस्से से पकड़ लिया। I think said the crocodile, crocodile ने कहा कि मुझे लगता है कि today a baby elephant will be my dinner, कि आज एक एलिफेंट का बच्चा मेरे रात्रि का भोजन होगा। Let me गो, मुझे जाने दो। You are hurting me, hurting means चोट पहुंचा रहे हो, तुम मुझे चोट पहुंचा रहे हो mister crocodile. Screamed Golu, screamed means चिल्लाया, गोलू चिल्लाया। The python who had been quietly following Golu came to the bank and said, Python अजगर who had been quietly following Golu, जो शांतिपूर्वक या चोरी से गोलू का पीछा कर रहा था, वह नदी के किनारे आया और कहा, if you do not pull as hard as you can the crocodile will drag you into the stream. उसने गोलू से कहा कि अगर तुम स्वयं को पुल नहीं करोगे, खींचोगे नहीं इतनी हार्ड, इतनी तेज़ी से जितने कि तुम खींच सकते हो, तो ये क्रोकोडाइल जो है तुम्हें ड्रैग खींच कर ले जाएगा इनटू the stream means झरने में, या झरने के पानी का जो बहाव है उसमें तुम्हें बहा करके ले जाएगा अगर तुम स्वयं को खींचोगे नहीं। Golu sat back on his little haunches and pulled and pulled. Golu sat back, पीछे की साइड बैठ गया, लिटिल हॉन्चेज अपने कुल्हों के बल, एंड पुल्ड एंड पुल्ड और वह खींचता रहा। The crocodile slipped into the water making it all creamy with great sweeps of his tail. The crocodile slipped into the water, अब क्रोकोडाइल स्लिप कर गया था पानी में, पानी में स्लिप हो गया, गिर गया, और मेकिंग it all creamy, उसने सारा पानी क्रीमी या धुंधला कर दिया, with great sweeps of his tail, अपनी पूंछ के बहाव से उसने सारा पानी धुंधला कर दिया। स्वीप्स हिला हिला कर पूंछ को। And he also pulled and pulled, और वह भी मगरमच्छ भी उसको अंदर खींचता रहा। मतलब गोलू बाहर की साइड खुद को खींच रहा था और मगरमच्छ पानी से गोलू को खींच रहा था। Then the python coiled himself round Golu's stomach and said, फिर पाइथन ने स्वयं को गोलू के स्टोमच यानी पेट से कोइल्ड कर लिया या लपेट लिया और कहा, लेट्स पुल हार्डर, चलो तेजी से, मजबूती से या तेजी से खींचे। Golu dug in all his four legs in the mud and pulled.
गोलू ने डग मीन्स गाड़ लिए अपने चारों पैर इन द मड मिट्टी में एंड पुल्ड और खींचा। फिर गोलू ने यानी एलिफेंट ने अपने चारों पैर मिट्टी में गाड़ लिए, धसा लिए और फिर अपना आप को खींचा। The nose kept on stretching, जो नोज थी वो स्ट्रेचिंग यानी खिंचती गई, केप्ट ऑन स्ट्रेचिंग खिंचती गई। At each pull the nose grew longer and longer and it hurt Golu. और एट ईच पुल प्रत्येक खिंचाव पर जैसे वो खींच रहे थे उसकी nose long grew longer and longer, उसकी नाक जो है लंबी और लंबी होती गई और इट हर्ट गोलू और इससे गोलू को हर्ट हुआ, चोट पहुँची। The nose was now five feet long, अब उसकी नाक पाँच फीट लंबी हो गई थी। But it was free at last, लेकिन अंत में वो आज़ाद हो गई थी, अर्थात मगरमच्छ ने उसकी नोज छोड़ दी थी। गोलू सैट डाउन, गोलू बैठ गया, with his nose wrapped up in a big banana leaf, कि गोलू बैठ गया और उसने अपनी नोज अपनी नाक को रैप्ड मीन्स लपेट लिया, in a big banana leaf एक केले के पत्ते से, and hung it in the great grassy Limpopo river to cool, और हंग इट मीन्स इसको लटका दिया ग्रेट ग्रेसी लिम्पोपो रिवर कि उस बड़े घास युक्त लिम्पोपो नदी में अपनी सूंड को लटका दिया, अपनी नाक को टू कूल ठंडा होने के लिए। Golu sat there for two days waiting for his nose to cool and to shrink. Golu sat there वहाँ बैठा रहा, फॉर टू डेज दो दिन तक, वेटिंग इंतजार करता रहा, फॉर his nose की उसकी नाक टू कूल ठंडी हो जाए, एंड टू श्रिंक मीन्स सुकड़ जाए, कि अपनी नाक को ठंडा करने के लिए और सुकड़ सुकड़ने के लिए वह दो दिन तक वहाँ बैठा रहा। It grew cool but it didn't shrink, वह ठंडी तो हो गई बट श्रिंक डिडंट श्रिंक लेकिन सुकड़ी नहीं, वो जितनी लंबी थी उतनी ही रही। At the end of the second day, दूसरे दिन के अंत में a fly came and stung Golu on the shoulder. A fly एक मक्खी आई और उसने स्टंग यानी डंक मार दिया गोलू के शोल्डर मीन्स कंधे पर। Golu lifted his long nose यानी trunk and with it hit the fly dead. Golu ने अपनी नोज उठाई मीन्स ट्रंक अपनी सूंड को उठाया एंड विद इट और इससे हिट मीन्स मार दिया द फ्लाई को और वह फ्लाई क्या हो गई डेड। तो उसने अपनी सूंड उठाई और उसने उससे मक्खी को मार दिया। एडवांटेज नंबर वन लाभ, एडवांटेज मीन्स लाभ, लाभ नंबर वन।
Hissed the python, Python ने फुंकार मारी और कहा कि लाभ नंबर वन, आपकी जो सूंड है, इस नाक है, इसका पहला लाभ यही है कि आप अपनी सूंड से किसी को भी, मतलब कोई भी अगर आपको हर्ट कर रहा है उसको मार सकते हो। You couldn't have done it with a small nose, कि तुम अपनी छोटी नाक से ऐसा नहीं कर सकते थे, मक्खी को नहीं मार सकते थे। Try and eat a little now, अब कोशिश करो और कुछ थोड़ा खा कर देखो अपनी सूंड से। Golu put out his trunk and plucked a large bundle of grass. Golu ने अपनी ट्रंक, अपनी सूंड उठाई और plucked a large, plucked means तोड़ा, ए लार्ज बंडल, एक बड़ा बंडल या गठरी सी बनाई घास की, उसको तोड़ा और he dusted it against his four legs and stuffed it into his mouth. फिर उसने डस्टेड मीन्स झाड़ा, इट इसको अगेंस्ट हिज फोर लेग्स अपने अगले पाँव से, एंड स्टफ्ड खा लिया, इट इसको इनटू हिज माउथ अपने मुंह से इसको फिर खाया। एडवांटेज नंबर टू, लाभ नंबर दो। हिस्ड द पाइथन, पाइथन ने फुंकार लगाई और कहा you couldn't have done it with a small nose, कि तुम ऐसा अपनी छोटी नाक से नहीं कर सकते थे। ये घास जो तुमने उठाई है या तोड़ी है एक साथ इतने साथ सारी और उसे फिर मुंह में ले करके गए सूंड से, ऐसा आप अपनी छोटी नाक से नहीं कर सकते थे। Don't you think the sun is too hot now, फिर उसने कहा क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि बहुत गर्मी है, कि सूर्य बहुत तेज निकल रहा है, गर्मी बहुत है। Golu scooped up and some mud from the bank and slapped it on his head, कि गोलू ने scooped, Golu scooped up some mud, scooped means उछाली, सम मड कुछ कीचड़, फ्रॉम द बैंक रिवर से, and slapped it on his head और उसको स्लैप्ड कर लिया यानी डाल लिया, ऑन इट इसको ऑन हिज हेड अपने सिर पर। मीन्स उसने अपनी सूंड में कुछ मड ली और उसको अपने सर पर डाल लिया। एडवांटेज नंबर थ्री कि लाभ नंबर तीन। हिस द पाइथन, पाइथन ने फुंकार लगाई और कहा you couldn't have done it with a small nose, कि तुम ऐसा अपनी छोटी नाक से नहीं कर सकते थे। Thank you mister Python, mister अजगर आपका धन्यवाद। सेड गोलू ग्रेटफुली, गोलू ने कृतज्ञता से कहा। I will remember all this, मैं यह सब रिमेंबर करूँगा या याद रखूँगा। एंड now और अब, I will go back to my family, अब मैं अपने परिवार में वापस जाना चाहूँगा। तो देखा बच्चों कि गोलू जो हाथी था या हाथी जो थी उनकी सूंड कैसे आई है। हम्म, ये कहानी है एक। Okay, thank you, take care.